Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello and नमस्कार सभी साथियों को, सभी का मेरा गुड मॉर्निंग। देखिएगा, रीट एग्ज़ाम 2021 के लिए पर्यावरण का मॉडल पेपर नंबर दो आज हम हल करेंगे दोनों लेवल के लिए। दोनों लेवल के लिए क्यों है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट? क्योंकि साथियों, कक्षा पाँच से दस तक की जो पर्यावरण, सामाजिक और विज्ञान की जो पुस्तकें हैं उनसे ये क्वेश्चन बनाए गए हैं। तो बिल्कुल मैंने इसीलिए लिखा है एग्जाम में प्रश्न सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत क्यों? क्योंकि आरबीएससी की बुकों से ही संपूर्ण प्रश्न बनाए गए हैं और आरबीएससी की बुकों में से प्रश्न आना हंड्रेड परसेंट तय है कि प्रश्न तो आएंगे ही आएंगे, और जो आपके टॉपिक है उन्हीं टॉपिक्स को लेकर के ये वीडियो बनाया गया है। तो चाहे आप लेवल एक से हो, लेवल दो से हो, लेवल दो में भी आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो, चाहे एसएसटी वाले हो या साइंस मैथ्स वाले, साइंस मैथ्स वालों के साइंस के कुछ क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं, कुछ दो पांच क्वेश्चन शिक्षण विधियों से संबंधित भी है। तो बिल्कुल आप वीडियो को पूरा देख करके जाइएगा। बहुत ही मेहनत करके, बहुत ही ज़्यादा मेहनत करके इसके लिए मैंने क्वेश्चन बनाए थे, तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा साथियों। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह समझते हुए हम करने वाले हैं। इसके पहले मैंने शिक्षण विधियों का टेस्ट नंबर 61 अपलोड किया है, तो उसको ज़रूर देखिएगा, दोनों लेवल के लिए है वो भी। प्रश्न नंबर एक देखेंगे, कल्पना चावला को सम्मान से याद किया जाता है क्योंकि वह हवाई जहाज उड़ाने वाली प्रथम महिला थी, वह प्रथम भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री थी, वह प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री थी, या वह प्रथम पर्वतारोही थी। तो साथियों प्रश्न संख्या एक में सही विकल्प का चयन कीजिएगा कि प्रश्न नंबर एक में कौन सा विकल्प सही रहेगा। कल्पना चावला का सभी ने नाम सुन रखा होगा। देखिएगा कल्पना चावला के बारे में अगर हम बात करें तो यह प्रथम भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री थी साथियों। कौन थी ये? प्रथम भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री। विकल्प नंबर कौन सा सही है आपका? दूसरा विकल्प सही है प्रश्न संख्या एक में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर दो पर। तो दूसरा क्वेश्चन है आपके, बछेंद्री पाल का जन्म हुआ था हरियाणा में, उत्तराखंड में, झारखंड में और मध्य प्रदेश में। अब बछेंद्री पाल का नाम किस क्षेत्र में आता है बताइएगा साथियों। बछेंद्री पाल का नाम आता है पर्वतारोही में। किसमें आता है? पर्वतारोही में। सबसे पहले इन्होंने भारतीय मूल से ही पहले थी, पहली महिला थी जिन्होंने जो माउंट एवरेस्ट है उस पर फतेह हासिल की थी। तो साथियों बछेंद्री पाल का जन्म की अगर हम बात करें तो इनका जन्म उत्तराखंड में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? उत्तराखंड में। विकल्प नंबर कौन सा सही है आपका यहाँ पर? सेकंड विकल्प बिल्कुल सही है प्रश्न संख्या दो में। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीन की ओर। तो मित्रों प्रश्न संख्या तीन है, विजय स्तंभ बनवाया था महाराणा रतन सेन ने, राणा सांगा ने, महाराणा कुंभा ने और गुहिल ने। तो बताइएगा विजय स्तंभ किसके द्वारा बनाया गया था? प्रश्न संख्या तीन में कौन सा विकल्प सही है? तो चलिए आराम से बता दीजिए इस क्वेश्चन का आंसर। तो आपके प्रश्न संख्या जो तीन है इसका सही विकल्प बताना है। इसका जो राइट आंसर है साथियों, विजय स्तंभ महाराणा कुंभा के द्वारा बनवाया गया था। किनके द्वारा बनवाया गया था? महाराणा कुंभा के द्वारा। इनको बनाने में लगभग आठ साल का समय लगा था। 1440 से 1448 के मध्य इसके निर्माण का जो है वो कार्य चला था। महमूद खिलजी की विजय, महमूद खिलजी से विजय की उपलक्ष्य में विजय स्तंभ बनवाया गया था महाराणा कुंभा के द्वारा। विकल्प नंबर आपका तीन सही है साथियों प्रश्न संख्या तीन में। नेक्स्ट आगे बात करेंगे प्रश्न नंबर चार की। तो चौथा क्वेश्चन है, हेली पुच्छल तारा दिखाई देता है प्रति पचास वर्ष के बाद, प्रति पिचहत्तर वर्ष के बाद, प्रति छिहत्तर वर्ष के बाद और प्रति छियासी वर्ष के बाद। देखिएगा हेली पुच्छल तारा जो कि लगभग अनुमानित है, अनुमानित क्या मतलब लगभग पिचहत्तर वर्ष, प्रति पिचहत्तर वर्ष बाद ये तारा हमें दिखाई देता है और इस तारा, इस तारे पर ही सर्वाधिक अध्ययन किया गया साथियों। यहाँ पर आपका सेकंड विकल्प सही है। हेली पुच्छल तारा, हेली तारे क्या होते हैं साथियों, पुच्छल तारे सॉरी क्या होते हैं, जो कि कुछ समय के लिए दिखाई देते हैं और फिर वहाँ वो धीरे धीरे अदृश्य हो जाते हैं और ये प्रति कुछ एक निश्चित वर्षों के बाद दिखाई देते हैं पुच्छल तारे। इनमें से एक तारा है हेली तारा, तो ये प्रति पिचहत्तर वर्ष के बाद में हमें दिखाई देता है। विकल्प नंबर आपका कौन सा सही है? दूसरा विकल्प सही है प्रश्न चार में। नेक्स्ट आगे बात करेंगे प्रश्न नंबर पाँच की। तो पांचवा क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं आपसे, सीढ़ीनुमा खेत बनाए जाते हैं उच्च भूमि में, निम्न भूमि में, वन प्रदेश में और आय एवं शुष्क प्रदेश में। देखिएगा सीढ़ीनुमा खेत आप सभी ने देख भी रखे होंगे, कहाँ पर बनाते हैं इन खेतों को? जहाँ पर भूमि उच्च होती है, जो पहाड़ी भाग एक तरह से होते हैं, जिसे चाय की खेती की जाती है, तो वहाँ पूर्ण रूप से वो जो खेत बने होते हैं वो कैसे होते हैं? सीढ़ीनुमा खेत होते हैं साथियों। तो वो जो खेती की जाती है वो उच्च भूमि वाली वाले क्षेत्रों में ही अधिकांशतः इनकी खेती की जाती है, जिसे ढलान वगैरह करके और ऐसे खेत बनाए जाते हैं। तो पांचवें क्वेश्चन में आपका प्रथम विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर छः पे आते हैं साथियों। भविष्य का नीला सोना किसे कहते हैं? कोयले को, खुले आसमान को, साफ पानी को और सोने को। तो भविष्य का नीला सोना किसको कहा जाता है? प्रश्न नंबर छः में हमारे सभी जो शिक्षक साथी, आने वाले भविष्य के शिक्षक साथी हैं, उनको इस प्रश्न का आंसर देना है। देखिएगा भविष्य का नीला सोना किसको कहा जाएगा? सोने को तो भविष्य का नीला सोना कहेंगे नहीं, कोयले को भी नहीं कहेंगे, बल्कि भविष्य का नीला सोना साफ पानी को कहा जाता है। ठीक है, साफ पानी, ठीक, जो प्रदूषित जल नहीं है उसको ही नीला सोना कहते हैं। साफ पानी जिसको हम पीने योग्य समझते हैं। विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न छः में। आगे प्रश्न नंबर सात पे आते हैं तो सातवां क्वेश्चन है, जल संरक्षण का अर्थ है जल का समुचित उपयोग करना, भविष्य में उपयोग को दृष्टि में रखना, जल के दुरुपयोग को रोकना और उपयुक्त सभी। तो जल संरक्षण का नाम सभी ने सुना होगा। देखिएगा, जल संरक्षण एक अत्यंत आवश्यक कार्य है, क्योंकि भविष्य में आपने वर्तमान में जो चीज़ें चल रही है उसको देख करके हो सकता है भविष्य में जल के लिए आने वाली पीढ़ियों को बहुत ज़्यादा एक तरह से समस्याओं का सामना करना पड़े। तो देखिए, जल संरक्षण का अर्थ लिया जाता है इसका समुचित उपयोग किया जाए, भविष्य में इसके उपयोग को भी दृष्टि में रखना, जल के दुरुपयोग को भी रोकना, ये सभी चीज़ें जल संरक्षण के अंतर अंतर्गत आ जाती है। तो उपयुक्त सभी वाला जो चौथा विकल्प है सातवें क्वेश्चन में, वही आपका राइट आंसर है साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर आठ की ओर। तो आपके आठवां क्वेश्चन है, अप्पिको आंदोलन किस राज्य में चलाया गया था? यूपी में, उत्तराखंड में, झारखंड में और कर्नाटक में। तो एक एक तो था चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन का नाम आप सभी ने सुन रखा होगा, सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है। अब वो जो आंदोलन है, ऐसे ही एक और आंदोलन है जिसका नाम है अप्पिको आंदोलन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा, मतलब एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आरबीएससी की बुक्स से जब ऐसे क्वेश्चन बनेंगे तो नॉर्मल से दिखने वाले क्वेश्चन एग्जाम में आप गलत कर दोगे साथियों। इसलिए जो नए नए प्रश्न लगते हैं आप चाहो तो उनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अप्पिको आंदोलन की बात करें तो वनों की कटाई को रोकने के लिए ये आंदोलन कर्नाटक में चलाया गया था। कहाँ पर चलाया गया था? कर्नाटक राज्य में। विकल्प नंबर आपका चार सही है प्रश्न संख्या आठ में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ पे आते हैं तो आपके नौवां क्वेश्चन, खगपा क्या है? स्थानीय भाषा का नाम है, एक घर का प्रकार है, एक जनजाति का प्रकार है या इनमें से कोई नहीं? तो साथियों प्रश्न संख्या नौ का सही आंसर बताइए, खगपा इनमें से क्या है? देखिएगा इसका राइट आंसर है खगपा एक घर का नाम है, ठीक है, घर का एक प्रकार है साथियों, जैसे इग्लू है, ट्यूपिक है, इस प्रकार से एक और चीज क्या होती है खगपा, जो कि घर का ही नाम है। विकल्प नंबर आपका दो सही है नौवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर दस पे आते हैं। दसवां क्वेश्चन है, वेम्बनाड है एक लेगून, एक औद्योगिक नगर, प्राकृतिक वनस्पति और कोंकण तट। देखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वेम्बनाथ। वेम्बनाथ एक लेगून है, लेगून, वेम्बनाथ एक झील का नाम है साथियों, ठीक है, झील का। अब ये जो लेगून झीलें होती है ये समुद्र के किनारे पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है ये? समुद्र के किनारे। कुछ तो प्राकृतिक होती है और कुछ झीलों का निर्माण गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? गवर्नमेंट के द्वारा। तो ऐसे ही एक झील है जो ले वेमनाथ है। अब ये एक लेगुन झील है साथियों, लेगुन झील का नाम है ये। विकल्प नंबर आपका एक सही है दसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर। तो ग्यारहवां क्वेश्चन देखेंगे, आपके प्रश्न ग्यारह है, राजस्थान की सर्वोच्च चोटी गुरु शिखर की ऊंचाई है 1622 मीटर, 1722 मीटर, 1822 मीटर, 1922 मीटर। तो गुरु शिखर का नाम सभी ने सुन रखा होगा। राजस्थान की सर्वोच्च ऊंची चोटी जो है, इसकी ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई है 1722 मीटर। कितनी है मित्रों? 1722 मीटर इसकी ऊंचाई है। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न 11 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 12 पे आते हैं। तो बारहवां क्वेश्चन आपके है, निम्न में से कौन सा ऊर्जा खनिज नहीं है? यूरेनियम, अभ्रक, थोरियम और कोयला। ऊर्जा इनमें से कौन सा खनिज नहीं देता है? ठीक है, ये बताना है आपको। तो प्रश्न संख्या 12 में सही विकल्प का चयन आपको करना है। बताइएगा प्रश्न नंबर 12 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। साथियों इनमें से देखिए यूरेनियम से भी ऊर्जा मिलती है, थोरियम से भी ऊर्जा मिलती है, कोयले से भी ऊर्जा मिलती है, लेकिन जो अभ्रक है इससे हमें ऊर्जा नहीं मिलती है साथियों। विकल्प नंबर आपका कौन सा सही है? फिर दूसरा विकल्प सही है, क्योंकि जो अभ्रक है ये ऊर्जा खनिजों में नहीं आता है। बारहवें क्वेश्चन में सेकंड विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेरह की ओर आते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है, राजस्थान में पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब दिया गया था? उन्नीस सौ उन्यासी में, उन्नीस सौ नेवासी में, उन्नीस सौ सत्तानवे में और 2015 में। बहुत ही शानदार और अच्छा क्वेश्चन, दोनों लेवल के सिलेबस में क्वेश्चन है ये। देखिएगा, राजस्थान में पर्यटन को उद्योग का दर्जा उन्नीस सौ नेवासी में दिया गया था और राजस्थान ये चीज करने वाला, ये चीज कौन सी? पर्यटन को उद्योग दर्जा, उद्योग का दर्जा देने वाला भारत का प्रथम राज्य है साथियों। भारत का प्रथम राज्य है जिसने पर्यटन को उद्योग का दर्जा दिया था और कब दिया था? उन्नीस सौ नेवासी में दिया था। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न संख्या तेरह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह पे आते हैं। चौदहवां क्वेश्चन आपके है, भारतीय संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो साथियों भारतीय संविधान सभा के एक तो है अस्थायी अध्यक्ष, लेकिन यहाँ पर अस्थायी नहीं पूछा जा रहा है, आपसे क्या पूछा जा रहा है? स्थायी अध्यक्ष। तो साथियों स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारतीय संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष चुने गए थे। आप कमेंट करके बताइए कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे। ठीक है, विकल्प नंबर यहाँ पर चार सही है प्रश्न चौदह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह पे आते हैं। पंद्रहवा क्वेश्चन है आपके, चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों से खतरनाक कार्य नहीं कराया जा सकता है, इसका संबंध है स्वतंत्रता के अधिकार से, शोषण के विरुद्ध अधिकार से, संवैधानिक उपचारों के अधिकार से और समानता के अधिकार से। तो देखिए सभी को पता होगा, एक कानून है कि भाई आप चौदह वर्ष से जो कम उम्र के बालक है उनसे खतरनाक कार्य फैक्ट्रियों वगैरह में उनको नहीं लगा सकते। वो जो अधिकार, कौन सा अधिकार का संबंध उससे है, तो उसको हम कहते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार। मतलब ऐसा माना जाता है कि चौदह वर्ष से अगर आयु उनकी कम है तो आप उनका शोषण कर रहे हो, जो कि गलत है। इसीलिए ये शोषण के विरुद्ध अधिकार के संबंध में कहा जाता है। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न पंद्रह में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर सोलह पर। राजस्थान का उच्च न्यायालय कहाँ है? जयपुर में, अजमेर में, जोधपुर में और बाड़मेर में। तो साथियों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि हमें यहाँ पर जोधपुर और जयपुर में कंफ्यूजन होगा। तो उच्च न्यायालय आपके जोधपुर में स्थित है, जबकि इसकी खंडपीठ, ठीक है, इसकी खंडपीठ स्थित है साथियों जयपुर में। तो खंडपीठ की पूछे तो जयपुर राइट रहेगा और डायरेक्टली पूछे कि उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है तो फिर आपके जोधपुर राइट रहेगा। तो फिर यहाँ पर हम कौन सा मानेंगे? जोधपुर ही आपका सही आंसर मानेंगे साथियों। प्रश्न नंबर सत्रह पे आते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन है, घर के लिए पूर्ण सुरक्षा प्रदान करने वाला बीमा है। स्वास्थ्य बीमा, जीवन बीमा, गृह बीमा और मोटर बीमा। तो घर के लिए संपूर्ण सुरक्षा कौन से बीमे से हमें प्रदान होती है? जीवन बीमा में तो हमें जीवन से सुरक्षा प्रदान होती है, मतलब हमारी मृत्यु के बाद में भी हमारी, हमारे जो आश्रित होते हैं उनकी जीवन, उनका जो जीवन है, ताकि उनको ज़्यादा समस्याओं का सामना नहीं करना पड़े। स्वास्थ्य बीमा में व्यक्ति जब बीमार होता है तब ये काम आता है। मोटर बीमा अलग है, बल्कि जब घर के लिए पूर्ण सुरक्षा प्रदान करने वाली बात की जाए तो गृह बीमा, ठीक है, गृह मतलब घर वाला, घर वाले, घर से संबंधित जो बीमे होते हैं, ठीक है। विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न सत्रह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर बढ़ते हैं। अठारहवां क्वेश्चन है आपके, पृथ्वीराज रासो के रचयिता थे पृथ्वीराज, चंद्रबरदाई, कल्हण और विलक्षण। तो साथियों पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है इसके रचयिता कौन थे? राइट आंसर आपको देना है प्रश्न संख्या 18 में। देखिए अठारहवें क्वेश्चन में आपका जो सही आंसर है वो रहेगा चंद्रबरदाई, ठीक है।
चंद्र बरदाई के द्वारा ही पृथ्वीराज रासो ग्रंथ लिखा गया था, जो कि इनका प्रसिद्ध ग्रंथ है साथियों। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न 18 में। नेक्स्ट बढ़ेंगे उन्नीसवें क्वेश्चन की ओर। तो उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सड़क सुरक्षा के विपरीत है? सड़क पर हमेशा दाईं ओर चलना चाहिए, सड़क पार करने के लिए जेब्रा क्रॉसिंग का उपयोग करना चाहिए, चौराहों पर यातायात बत्ती के संकेतों का पालन करना चाहिए और रात्रि के वाहन चलाते समय संकेतकों का प्रयोग करना चाहिए। तो यहाँ पर सड़क सुरक्षा के विपरीत आपसे पूछा गया है। देखिएगा, जब हम रात में वाहन चलाते हैं तो जो संकेतक है बिल्कुल उनका प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि हमें ज़्यादा दूर तक तो दिखाई नहीं देता है, लेकिन संकेतक हमें बता देते हैं कि आगे क्या चीज़ आ रही है। चौराहों पर यातायात बत्ती के संकेतों का पालन करना चाहिए। जैसे मान लीजिए हम चौराहे पर हैं, लाल बत्ती जल गई तो हमें रुकना चाहिए, हरी बत्ती पर हमें चलना चाहिए, तो ये भी सही है। सड़क पार करने के लिए जेब्रा क्रॉसिंग का उपयोग करना चाहिए, जेब्रा क्रॉसिंग जहां हो वहीं से सड़क पार करनी चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन पहला कथन कह रहा है सड़क पर हमेशा दाईं ओर चलना चाहिए, तो दाईं ओर नहीं चलना चाहिए, हमेशा सड़क पर हमें बाईं ओर चलना चाहिए। ठीक है, कहाँ पर चलना चाहिए? बाईं ओर, दाईं ओर गलत होता है। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न संख्या 19 में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर 20 की ओर। तो आपके बीसवां क्वेश्चन, स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत कब की गई? 2 अक्टूबर 2013, 2 अक्टूबर 2014, 2 अक्टूबर 2015 और 2 अक्टूबर 2016। देखिए हम क्या सोचते हैं कि यार ये टॉपिक तो आपके सिलेबस में था ही नहीं, लेकिन पिछली बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया गया था, जबकि सिलेबस में ये टॉपिक नहीं था। किंतु साथियों ये टॉपिक आरबीएससी की किताब में दे रखा था और एक नॉर्मल कॉमन टॉपिक है ये, स्वच्छता के बारे में सभी को पता होना चाहिए। और ये जो मिशन की शुरुआत की गई थी, इस मिशन की शुरुआत 2 अक्टूबर 2014 को की गई थी साथियों। बीसवें क्वेश्चन में आपके दूसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 21 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। तो साथियों आपके प्रश्न नंबर 21 है, गोविंद गुरु ने कौन सी संस्था स्थापित की? प्रजामंडल, संप सभा, लोक परिषद और भगत पंथ। गोविंद गुरु के द्वारा स्थापित संस्था का नाम आपको बताना है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा साथियों। इतनी मेहनत करके यहाँ तक कि यूँ मान के चलिए कि एक्स्ट्रा जो कार्य है वो करके आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, सब कुछ छोड़ के। और वीडियो बनाने के लिए बिल्कुल एक एक क्वेश्चन को देखना पड़ता है। आरबीएससी की बुक्स में से क्वेश्चन छांट करके आपके लिए क्वेश्चन बना रहा हूँ, तो बिल्कुल आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को चाहो तो आप शेयर भी कर सकते हो अपने जो दोस्त हैं उनके व्हाट्सअप समूह में। देखिएगा गोविंद गुरु ने यहाँ पर संप सभा की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? संप सभा की। विकल्प नंबर आपका दो सही है इक्कीसवें क्वेश्चन में। आपको किसी भी क्वेश्चन पर अगर डाउट भी होता है तो आप कमेंट कर सकते हो। हालांकि हर एक तथ्य आरबीएससी की किताब में से लिया गया है और वापस दोबारा चेक किया गया है, कहीं आरबीएससी की किताब में कोई मिसप्रिंट तो नहीं है। फिर उसके बाद में आपको मैं आंसर बताता हूँ, ठीक है। इसलिए आप फिर भी कमेंट कर सकते हो अगर आपको लगता है तो। बाईसवां क्वेश्चन है साथियों आपके, पाबूजी की घोड़ी का नाम क्या था? केसर कालवी, काली घोड़ी, नीली घोड़ी और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों पाबूजी राजस्थान के लोक देवता जो पंच पीरे हैं उनमें से एक लोक देवता हैं साथियों पाबूजी की, इनकी जो घोड़ी थी उनका नाम था केसर कालवी। क्या था मित्रों? केसर कालवी था। विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न संख्या 22 में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 23 की ओर। तो चलिए प्रश्न नंबर 23 क्या पूछता है आपसे। तेईसवां क्वेश्चन, वायु है, विलयन है, ये ये मिश्रण है, ये यौगिक है या ये एक तत्व है। तो वायु, जैसे मान लीजिए सभी को पता होगा हमारा जो वायुमंडल है इसमें अनेक तर, अनेक तरह की या अनेक प्रकार की गैसें पाई जाती है। वहाँ पर अनेक प्रकार की गैसों का ये एक मिश्रण है साथियों, वायु अनेक प्रकार की गैसों का ही मिश्रण है। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न नंबर तेईस में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौबीस की ओर। तो चलिए चौबीसवां क्वेश्चन देखेंगे। मिट्टी की सबसे ऊपरी परत में अधिकता होती है, बजरी की अधिकता होती है, मृत्तिका की अधिकता होती है, ह्यूमस की अधिकता होती है और कंकड़ की अधिकता होती है। तो साथियों सबसे ऊपरी परत जो होती है इसमें किसकी अधिकता होती है? राइट आंसर आपको बताना है। देखा होगा आपने कि जैसे मान लीजिए ऊपर जो आ, मिट्टी का जो ऊपरी भाग है वहाँ पर तो अच्छी फसलें हो जाती है, लेकिन साथियों लगातार हम उस पर फसल बोते रहते हैं और अगर फसल चक्रण का उपयोग नहीं करते हैं तो फसलें अच्छे से नहीं हो पाती है। या फिर आप पाँच फीट नीचे गड्ढा खोद करके उसमें खेती कीजिएगा तो आपकी जो फसल है वो सही प्रकार से नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि मिट्टी की जो ऊपरी परत होती है साथियों उसमें ह्यूमस की अधिकता होती है। किसकी अधिकता होती है? ह्यूमस की। ह्यूमस एक तत्व है जो कि आपके फसल उत्पादन में इसके कारण ही फसल उत्पादन होता है साथियों। अगर ह्यूमस की कमी आ जाती है तो वो भूमि जो है वो बंजर भी हो सकती है। विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव पे आते हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, मुख्यतः अनाजों में क्या पाया जाता है? वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और शक्कर। तो साथियों मुख्य रूप से जो अनाज हैं, अनाजों में सभी में देखो प्रोटीन, वसा और शर्करा नहीं पाई जाती है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से मुख्यतः अनाजों में पाया जाता है। थर्ड विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव में। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर छब्बीस की ओर। तो आपके छब्बीसवां क्वेश्चन, वह विधि जो विद्यार्थियों के मस्तिष्क में तूफान झंझावत उत्पन्न करती है कहलाती है। खोज विधि या अनुसंधान विधि, परियोजना विधि, मस्तिष्क उद्वेलन विधि और उपयुक्त सभी। तो साथियों, जो विधि छात्रों के मस्तिष्क में तूफान झंझावत उत्पन्न कर दे, ऐसी विधि को मस्तिष्क उद्वेलन विधि के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? मस्तिष्क उद्वेलन विधि के नाम से जाना जाता है। थर्ड विकल्प आपका छब्बीसवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्ताईस पे आते हैं। सत्ताईसवां क्वेश्चन है आपके, सूक्ष्म शिक्षण कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है? प्राचीन अनुबंधन के सिद्धांत पर, क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत पर, संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत पर और उद्दीपक अनुक्रिया के सिद्धांत पर। तो साथियों, सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग में हम क्या करते हैं, बच्चों को शिक्षण कौशलों को सिखाते हैं। ये जो माइक्रो टीचिंग है ये स्किनर के क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत पर आधारित है। क्यों है? क्योंकि क्रिया प्रसूत अनुबंधन में पुनर्बलन दिया जाता है, उसी प्रकार से सूक्ष्म शिक्षण में भी पुनर्बलन दिया जाता है। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न संख्या सत्ताईस में। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर अट्ठाईस पर। तो आपके अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, दल शिक्षण में दल होता है, छात्रों का दल होता है, अध्यापकों का दल होता है, प्रधानाध्यापकों का दल होता है या इन सभी का दल होता है। दल शिक्षण, समूह शिक्षण, टीम टीचिंग भी जिसको कहा जाता है, जिसके जनक है डेविड वार्डिंग। कौन है दल शिक्षण के जनक? डेविड वार्डिंग है साथियों। दल शिक्षण में देखिए छात्रों का और प्रधानाध्यापकों का दल नहीं होता है, बल्कि अध्यापकों का दल होता है। जब दो या दो से अधिक अध्यापक मिलकर के एक ही शैक्षणिक जो स्तर के छात्र हैं उनकी समस्याओं का समाधान करते हैं तो उसको ही दल शिक्षण कहा जाता है। ऐसा डेविड वार्डिंग की ये परिभाषा है, उनका कहना था। विकल्प नंबर आपका दो सही है प्रश्न नंबर 28 में। सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, उनतीसवां क्वेश्चन। निबंधात्मक प्रश्नों की कमी है, विश्वसनीयता की अधिकता होती है, प्रश्न निर्माण में सरलता होती है, छात्रों के लेखन कला का विकास होता है और विद्यार्थियों की अभिव्यक्ति क्षमता का विकास होता है। तो निबंधात्मक प्रश्न, निबंधात्मक प्रश्न में साथियों अभिव्यक्ति क्षमता का विकास होगा क्योंकि खुद के विचार उसमें अभिव्यक्त होते हैं। लेखन कला का विकास होगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बड़े उत्तर उनके होते हैं, तो लिखेंगे तो लेखन कला का भी विकास होगा। प्रश्न निर्माण में अत्यंत सरलता होती है क्योंकि कम क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। निबंधात्मक प्रश्न बहुत कम होते हैं, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की संख्या ज़्यादा होती है एग्जाम में, ठीक है। अगर वस्तुनिष्ठ प्रकार के, जैसे मान लीजिए 150 क्वेश्चन आपके रीट में आते हैं, अगर 150 क्वेश्चन रीट में लिखने के लिए निबंधात्मक दे दे तो लिख पाओगे क्या? नहीं लिख पाएंगे। तो रीट में अगर निबंधात्मक लिखवाएंगे तो 10 से 15 क्वेश्चन, मतलब सरलता होती है प्रश्न निर्माण में। लेकिन साथियों विश्वसनीयता की अधिकता, ये पॉइंट गलत है क्योंकि निबंधात्मक प्रश्नों की ये कमी है, ठीक है। विश्वसनीयता की अधिकता, विश्वसनीयता की कमी पाई जाती है, ये अधिकता यहाँ पर गलत है ये, इसलिए विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर 29 में। नेक्स्ट बात करेंगे प्रश्न नंबर 30 और आज का अंतिम क्वेश्चन पर।
वीडियो कैसा लगा जरूर बता करके जाइए, कितने क्वेश्चन सही हुए हैं वो भी बता करके जाइए। और मेहनत करूंगा और कोशिश करूंगा आपके लिए ईवीएस और एसएसटी और साइंस के क्वेश्चन लाने की, पूर्णतः कक्षा पाँच से कक्षा दस की आरबीएससी की किताबों से। तीसवा क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी सामग्री दृश्य नहीं है? स्लाइड, एपिडाइस्कोप, चलचित्र और पुस्तक। जो संस्कृत का टेस्ट कल आएगा उसको भी कोशिश करूंगा कि आरबीएससी की किताबों में से ही बनाया जाए। साथियों देखिएगा, यहाँ पर पुस्तक एक दृश्य सामग्री है, स्लाइड एक दृश्य सामग्री है, एपिडाइस्कोप एक दृश्य सामग्री है। लेकिन जो चलचित्र है साथियों ये दृश्य नहीं है बल्कि दृश्य श्रव्य है, मतलब श्रव्य दृश्य सामग्री है ये। इस चलचित्र में सुनाई भी देता है और दिखाई भी देता है। थर्ड विकल्प आपका सही है प्रश्न तीस में। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी को जिन्होंने वीडियो को पूरा देखा। लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूले साथियों। और चैनल पर नए हो तो हमें चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट जरूर प्रदान करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से।